लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए हम कई बार कम पैसों के चलते या सस्ती बाइक मिलने पर सेकेंड हेंड बाइक खरीद लेते हैं लेकिन अगर हम बाइक खरीदने से पहले कुछ बातों का ध्यान नहीं देंगे तो यहां जितना फायदे का साओडा है उतना घाटे का भी हो सकता है इसलिए बाइक खरीद ते समय हमें कई बातों के ध्यान रखना चाहिए आज हम आपको कुछ ऐसी ही महत्वपून जानकारियां दे रहे हैं बाइक खरीद ते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि कहीं आप अधिक पैसे ना चुका दें इसलिए से केंड हेंड बाइक की स्थिती उसका पंजिकरन सार्टिफिकेट विक्रेता की मालिक आना स्थिती आधी जैसी बातें काफी अहम हो जाती हैं वाहन की बीमा पॉलिसी होना बहत जरूरी है आपको बता दे की बिना बीमा के आपका वाहन रीजनल ट्रांस्पोर्ट आफिस में रजिस्टर नहीं होगा इसलिए वाहन खरीदते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि उसके मालिक से बीमा पॉलिसी ले ले साथ ही बाइक के मालिक से रोड टैक्स कार्ट भी लेना चाहिए क्यूंकि इसमें वाहन खरीदते वक्त चुकाया गया रोड टैक्स का विवरण होता है वहीं इसे वाहन का registration transfer करने में RTO में जमा कराना होता है बाइक खरीदते समय बाइक की RC लेना कभी ना भूले बाइक बेचने वाले की भी यह जिम्मेदारी बनती है कि बाइक बेचते समय वे आपको RC दे वहीं खरीदार को RC में लिखी detail और बाइक में लिखी detail का मिलान जरूर कर लेना चाहिए RC में जो बाइक की chasis नमबर और engine नमबर है बाइक की body और engine पर भी वही नमबर होना चाहिए इसके अलावा RC में बाइक के माले का नाम, tax payment की स्थिती और regional transport office आदी के बारे में भी पूरी जानकारी होनी चाहिए वहीं अगर RC book में bank की मोहर लगी है या हाई पोथे टिकेशन में किसी bank में finance company का जिक्र है तो इसका मतलब है कि उसे खरीद देने के लिए loan लिया गया था ऐसे में आपको बाइक बेचने वाले व्यक्ति से form 35 स्या bank से अनापती प्रमानपत लेना चाहिए इसके बाद ही आप RTO से बनने वाली नई RC में bank loan की entry की खत्म कर सकेंगे अगर आपने बाइक खरीद दे समय उप्रोक्त बातों का ध्यान नहीं रखा है तो आपको परिशानी का सामना करना पड़ सकता है इसलिए आपको बाइक खरीदने से पहले पूरी जाच परताल और certificate आधी का पूरा ध्यान रखना चाहिए नहीं तो यह छोटी सी लापरवाही आपको किसी बड़ी परिशानी में डाल सकती है पुरानी बाइक खरीद दे समय हमें प्रदूशन नियंतरन सार्टिफिकेट लेना भी ज़रूरी है अगर पुराने माले के पास यह certificate नहीं है तो आपको इसे लेना चाहिए